एक पर फिर से आपकों के सामने और आज फिर से एक नए टॉपिक के साथ मैं आपकों के सामने हूँ और आज जिस टॉपिक के बारे में हम लोग दिसकस करने वाले हैं वो है इम्पोर्टेंस आफ ट्रस्ट जासे कि हम जानते हैं किसी भी चीज का इम्पोर्टेंस बहुत इम्पोर्टेंट होता है लेकिन यहाँ पर ट्रस्ट विस्वास यह बहुत ही जरूरी चीज है क्योंकि जब कभी हम किसी से कोई चीज खरीगते हैं तो वहाँ पर एक ट्रस्ट है भले हम पैसे दे कर खरीबते हों लेकिन जो ट्रस्ट है वो बढ़करार रहना चाहिए और ट्रस्ट बनाय रखने के लिए हमें अपनी चीजों को मेंटेंग करना पड़ता है तो हम कैसे ट्रस्ट को बना के रख सकते हैं हमारे केश के साथ हमारे कली के साथ हमारे सुपरवाईजर के साथ जो ट्रस्ट है ट्रस्ट आपके बिजनिस को आगे बढ़ाता है जसा एक्जांपल में देता हूँ आपको सबोस्थ आपकी सी दुकान से कोई चीज ख़रीद कर लाते हैं आपको बिस्वास है कि अगला जो भी दुकानदार है वो आपको अच्छी मैटेरियल भी देता और suppose वो दो-तीन बात अच्छा देने के बाद अगर आपको मैटेरियल कुछ खराब दे देंगे तो वहां से हमारा ट्रस्ट खतम होने लगता है और फिर हम दुकान को चेज कर देते हैं क्योंकि हमें तो पैसे देने हैं तो पैसे के साथ जो ट्रस्ट मिलता था वो ट्रस्ट नहीं मिल रहा है वो अब हमारे साथ चीट करने लगा है तो चीटिंग नहीं होना चाहिए और हमा यहां हम जाने की importance क्या है trust का तो सबसे पहले जो हमें discuss करें वाले हैं वो guest will repeat अगर मैं guest की बात करूं तो हमारे जो guest हैं वो trust की वज़ा से ही पार-बार हमारे पास आते हैं अगर सबकूस हमारे यहां उनने घाना खाया और फूड का जो Wednesday था उसे ने पसंद आया तो वो हमारे पास बार बार आयं लेकिन यह जो ट्रस्ट बना है उनका कि इस जगह पें अज़mental कर पर काण नत्था इस जगह पर सरविस का क्उइप अज़ ईछ वह तो यह जो हमारे बिस्वास हमारे ट्रस्ट की हमारा चीजह हम बना करके जो देते हैं कि इसको सर्विस करते हैं तो सर्विस के दौराल हमारे स्टाफ बहुत ही क्लीप और हाईजिन को मिंटेन करते हैं बैसे ही वहां का जो food का taste है प्लस food को बनाने के दौरान जो hygiene है वो भी हम proper maintain करते हैं तो यह जो trust है यह बरकरार रहना बहुत जरूरी है इससे क्या होगे हमारे जो guest है वो बार बार repeat होंगे और हमारा business बरकरार चलता रहेगा और आगे की तरह बढ़ेगा the next guest will recommend others obviously अगर यह trust है हमारे उपर guest का अगर हमारे organization के उपर trust है obviously organization is a male but the male जो इस trust को बनाने के लिए जो लोग काम करते हैं वो होते हैं वहां के staff यानि की हम लोग तो हम लोग ही trust बनाते हैं लेकिन अगर हम बारा किसी guest के साथ trust अगर खराब हो तो इसका क्या effect आएगा वो जो है guest दूसरों से भी यह recommend करेंगे कि don't go to that place because वहां पर मैं पहले बार गया था तो ऐसा था बढ़ उसके बाद ऐसे ऐसे facilities हैं तो वो अच्छा नहीं है आप बेटर तो नहीं और चले जब लेकिन अगर हम इन चीजों को पर मेंडेट करते हैं और guest का trust हमारे उपर है तो he will recommend others और सो तो मतलब वो खुद तो आएंगे लेकिन साथ में और भी guest को recommend करेंगे कि आप भी महां जाएए महां का food quality अच्छा है महां पर service अच्छा है तो इससे हमारे customers पढ़ेंगे और हमारा business भी होई दो the next point is our supervisor will have faith जैसा कि आपको गानते हैं हम जब काम कर रहे हैं तो हम अपनी कलीड के साथ काम करते हैं हम अपनी supervisor के साथ काम करते हैं तो अगर हम उन सारी standard वहां का जोगी high-dance standard हो या फिर अलग दुसरी standard है अगर हम उसको meet करते हैं हम अगर अच्छे से follow करते हैं तो हमारे जो superior हमारे supervisor या manager है उनका भी हमारे ओपर trust बनता है and he will leave some of the things on us वो हमारे ओपर छोड़ लेगे कि हमें पता है ये लड़का अच्छा है ये कर लेगा तो वो जो trust है वो ही ये कहता है कि he will do it और इसलिए हमारे supervisor हम पर trust करके उनका काम लेजी होता है और हमें सीखने का मौपर होता है The next point is good relation with our company तो हम जब कभी भी अगर हमारा ये trust बनाने के लिए ऐसा नहीं कि सिर्फ हम service अच्छी देते ये तो बहुत कुछ है उसमें हमें बहुत सारे चीजों को mandate करना पड़ता है और इसलिए हमारा और हमारे कल्म का जो foundation है वो बहुत अच्छा होता है और जब हमारा foundation अच्छा होगा तो obviously हमारे अंगर एक अच्छी trust आएगी और हम एक दूसरे को cooperate करेंगे coordinate करेंगे just because इसलिए क्योंकि अगर आज हम किसी को coordinate करते हैं cooperate करते हैं तो many problem के time पर भूभी मुझे cooperate करेगा और ये importance बहुत है जादा है कि हमारा कली हम पर trust करे because finally after the operation there are some work before the operation there are some work और उस time पर आपकी मदद जो करता है वो आपका कली ही होता है कली का असलिए होते है जो apart from job अगर आपका वह के साथ trust अच्छा बना है तो maybe अच्छा बना है ये बहुत important है इसलिए आज जो हम topic के बारे भी discuss कर रहे है importance of trust मतलब विश्वास का क्या महत्व है तो जसा कि आपको चांग रहे है कि जो ये बिश्वास में चल रहे है और यहां हमारे यहां पर होते हैं हमारे supervisor होते हैं हमारे collect होते हैं एंद हमारे guests कोते हैं और इन सबों के साथ हमारा जो बिस्वास है तो अच्छा बनाः कर रह नहें ताकि हमारा भी job अच्छे से चलता रहे हमारे company का जोब अच्छे से चले हमारे company का business वड़े और इस तरीकिसे अमारी company जब आगे बड़ेगी तो हमारा भी growth हुगा हम start करेंगे as a lady steward field, steward field captain और ऐसे करेंके हमारा भी growth हुता चला रहेगा तो बेख सूर कि आप इस ट्रस्ट को बनाये रखें और जो इंपोर्टिंग्स है ट्रस्ट का इसको हमेशा माइड में याद रखें ताकि आप एक अच्छा सर्विस्मेंट बन सकें एक अच्छा होटेलियन बन सकें I hope आपको मुझी आपको अच्छे से समध्राया होगा और आपको इस चीच को फॉल्व करें ताकि आपको अच्छे एक अच्छे एक अच्छा होटेलियन बन सकें Thank you very much